नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज देश दुनिया के सामने जो सबसे बड़ा सवाल है वह यह है कि हमारी दुनिया बचेगी कि नहीं बचेगी। एटम बम से लेकर न्यूक्लियर बम का जो खतरा है, हथियार का खतरा है, वो कितना तगड़ा है, कितना असली है, यह याद करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आज 9 अगस्त है। 1945 9 अगस्त को नागासाकी में एटम बम गिरा था और ठीक तीन दिन पहले यानी 6 अगस्त को hiroshima पे। तो इस पे हम चर्चा करेंगे। और दूसरी खबर जिस पर हम चर्चा करेंगे वह है फिलिस्तीन। फिलिस्तीन में जिस तरह का संघर्ष चल रहा है, जिसमें 45 से अधिक लोग मारे जा चुके हैं, इसका क्या असर पड़ेगा पूरे इलाके पे। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे प्रबीर आपके साथ, जानने की कोशिश करेंगे कि आज जब हम देख रहे हैं कि नागासाकी जो 1945 में हुआ था, उसकी विभीषिका की तस्वीरें आज भी उसी तरह से मानवता के सामने जिंदा हैं। यूक्रेन संघर्ष चल रहा है, साथ ही साथ ये दिखाई दे रहा है कि अमेरिका और चीन के बीच भी तनाव बढ़ रहा है। यह जो खतरा है ये कितना असली है, क्योंकि 9 से अधिक देशों के पास आज की तारीख में परमाणु बम हैं, न्यूक्लियर बम हैं, हथियार हैं, तेरह हजार से करीब अधिक उनकी संख्या है। यह खतरा कितना सच्चा है?
भाषा, मेरे ख्याल से ये हमारे लिए एक ऐसा बन चुका है नाभिकीय अस्त्रों की, न्यूक्लियर बॉम्ब की रहना, कि हम ये सोचते हैं कि कुछ नहीं होगा, वो एक बार हुआ था, बॉम्ब गिरा था, इसके बाद नहीं होने वाला है। हकीकत तो है कि न्यूक्लियर ट्रिगर पे अब नौ देशों की जो प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर जो कहें, उनके उंगली का क्या कहते हैं बटन, न्यूक्लियर बटन पे है। तो इसका मतलब है कि कभी भी कोई भी तनाव से अगर युद्ध शुरू होता है तो उसका परिणाम क्या होगा किसी को नहीं मालूम, कोई नहीं कह सकता इसका। और ये जो चीज़ है ये एक एक भय, एक क्या कहते हैं, एक दहशत पैदा करता है, जिसपे ये भी संभावना है से गलती से कोई बटन दबा दे।
जिसके बारे में संयुक्त राष्ट्र संघ के अध्यक्ष ने अभी कहा भी कि मिसकैलकुलेशन से
मिसकैलकुलेशन। देखिए, यह पहला महायुद्ध जो था, विश्व युद्ध जो था, वो कोई चाहता नहीं था। तो आर्क ड्यूक फर्डिनेंड का असैसिनेशन के बाद वो जंग में शुरू, जंग में परिवर्तन परिवर्तित हुआ और पूरा दावानल जो है वो पूरा यूरोप में फैला और उसको ग्रेट वॉर के नाम से पुकारा जाता है। बहुत भारी पैमाने पे लोग उसमें मरे और जिसको कह सकते हैं कि पहला इंडस्ट्रियल स्केल वॉर था जिसमें हर अस्त्रों का प्रयोग किया गया था, पॉइजन गैस भी प्रयोग किया गया था। तो ये जिस तरह से लोगों को, जिस लोगों के अंदर दहशत पैदा किया था, तो वो लगा था कि और दोबारा शायद नहीं होगा, फिर हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ।
जी।
तो ये चीज़ें जब जंग होता है तो छोटे छोटे चीज़ों से भी बहुत बड़ा युद्ध शुरू हो सकता है,
क्योंकि युद्ध शुरू होता है, जाएगा कहाँ और खत्म कहाँ होगा इसके बारे में कोई कुछ कह नहीं सकता।
कोई कह नहीं सकता। दूसरी बात है कि Nuclear War न हो, इसके लिए हमने कुछ कदम उठाए थे अस्सी के दशक में। उसके पहले भी है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी में कुछ देशों के पास होगा, कुछ देशों के पास नहीं, दूसरे देशों के पास नहीं होगा, वो था। जो दूसरे देशों में भारतवर्ष हो, Israel हो, और भी मुल्क हैं, नॉर्थ कोरिया उस बाद से निकला, जो उन्होंने दस्तखत नहीं किया था इस ट्रीटी कह के कि तो कहो कि किसी के पास ना हो, ये कहना कि कुछ देशों के पास होगा और दूसरे देशों के पास नहीं होगा, ये सही नहीं होगा। तो ये आप जोड़ो आपकी डिजार्मामेंट से, वो जो न्यूक्लियर पावर्स थे, खास करके अमेरिका करने से इनकार कर दिया और लगातार उनका यही रहा कि नॉन प्रोलिफरेशन होना चाहिए, डिजार्मामेंट नहीं, न्यूक्लियर अस्त्र हमारे पास होने चाहिए।
अमेरिका।
पर फिर भी अस्सी के दशक में कुछ स्टेप्स लिए गए थे कि दो और जो आज एक तो Salt Treaty का नाम से जाना जाता है, वो अभी भी है, बरकरार है, वो सत्ताईस तक मेरे ख्याल से वो रहेगा, पर उसकी अवधि पाँच साल बढ़ाई गई है बाईस में। पर और जो ट्रीटीज़ थे, एक था एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी और दूसरा था intermediate range ballistic missile treaty, दो चीज़ें थी। तो उसमें अगर देखें क्यों थी कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल जो है ये कह, कह रहा था कि मिसाइल जब आएगा उसको हम मार गिराएंगे तो हमारे ऊपर नहीं आएगा वो। तो उसको माना गया कि ये अगर आप करेंगे तो उसका काट क्या है दूसरे के पास, ज़्यादा अस्त्र बनाना, ज़्यादा अस्त्र भेजना, तो एक आर्म्स रेस बड़े पैमाने पे और बढ़ेगा, जो कि आपने कहा कि तेरह हज़ार नाभिकीय अस्त्र दुनिया में है इस वक्त, उस वक्त करीब ग्यारह बारह हज़ार थे।
जी।
तो ये आर्म्स रेस को रोकने के लिए कि और अस्त्र ना बनाए, कि फर्स्ट स्ट्राइक के बाद रिटर्न स्ट्राइक से दुनिया खत्म हो जाएगा, कि इतना ही काफ़ी है, और ना बनाए, कहा कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल शील्ड हम नहीं बनाएंगे, अगर बनाएंगे तो उसमें और भी लोगों की रुझान होगा तब कि और भी ज़्यादा अस्त्र पैदा करे इस शील्ड को डिफीट करने के लिए।
हम्म।
तो ये जब सोवियत यूनियन की पतन हुआ, सोशलिस्ट जो कैंप था उसमें यूरोप में वो हार गया एक हिसाब से, येल्सिन आया, वो आत्मसमर्पण कर दिया था अमेरिका के पास पूरी तरह से, तब एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी से अमेरिका निकल गया, बाहर हो गया, कहा कि हम इसको अब नहीं मानेंगे।
जी। जी। बाहर बाहर हो गए वो। हम्म। जी।
तो ट्रम्प जीतने के बाद वो पहले तो एबीएम ट्रीटी से बुश निकल ही गया था, ट्रम्प जीतने के बाद अब देख सकते हैं कि इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जो यूरोप में मिसाइल की इस्तेमाल ना हो एक दूसरे के बीच में, रूस के खिलाफ दूसरे यूरोप के जो है नेटो पावर्स, फ्रांस, यूके वगैरह ना करे, और दूसरी तरफ से रूस उनके खिलाफ इस्तेमाल नहीं करेगा। ये इसीलिए यूरोप को इस मिसाइल से मुक्त रखने की वजह से इंटरमीडिएट रेंज मिसाइल कायम की गई थी। पीस मूवमेंट की वजह से भी थी, ऐसे नहीं हुई थी। बड़े पैमाने पर पीस मूवमेंट था दुनिया में, ख़ास तौर से यूरोप में, कि ऐसे मिसाइल्स हमारे यहाँ देश में न लगाए जाए, ये न्यूक्लियर बॉम्ब्स हमारे यहाँ इस्तेमाल न किया जाए रूस के खिलाफ, क्योंकि हमारे खिलाफ भी इस्तेमाल होगा, हम भी नहीं बचेंगे।
दबाव था, जनता का दबाव था।
तो ये जो पीस मूवमेंट का जो फ़ायदा था उस वक्त, वहाँ पर आ, हम देख सकते हैं कि इसके वजह से ये चीज़ें उस वक्त रुक गई थी।
जी।
पर वो जो प्रगति था पीस मूवमेंट का न्यूक्लियर बॉम्ब्स के खिलाफ, वो नाइन्टीज़ में रुक गया। लगा कि जंग का माहौल नहीं है, रूस तो आत्मसमर्पण कर चुका है, वो अब खतरा नहीं है, विश्व युद्ध नहीं होने वाला है, अब सिर्फ यही है कि नॉर्थ कोरिया, इंडिया, पाकिस्तान ऐसे मुल्कों को के पास ऐसे अस्त्र नहीं पहुंचे, यही कोशिश करना चाहिए।
जी। हम कितना
अब जानते ही इसके ऊपर चिक चिक बहुत साल से चल रही है, पर जो न्यूक्लियर आर्म्स ही न रहे, ये जो पहलू था वो दुनिया से करीब करीब खत्म हो चुका है।
खत्म। और इधर जो जो बाइडन ने कहा, क्योंकि वो भी काफ़ी चिंताजनक है कि एक तरफ यूक्रेन युद्ध चल रहा है, चीन से आप भिड़ रहे हैं, और दूसरी तरफ अमेरिका यह भी अनाउंस करता है कि हम इतने बड़े पैमाने पर बजट का अच्छा खासा हिस्सा जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उसके मॉडर्नाइजेशन पे लगा रहे हैं। तो इससे तो लगता है कि प्रायोरिटी उनकी है बनी हुई अभी भी।
देखिए, ये चीज़ जो है अमेरिका के पहले से है कि हमें न्यूक्लियर प्रभुत्व दुनिया पर पाना है, चाहे वो सही है नहीं हो, क्योंकि नॉर्थ कोरिया आप जानते हैं वो भी अब अमेरिका में बॉम्ब गिराने का क्षमता रखता है, हाँ, कि रॉकेट्स उनकी वहाँ तक पहुँच सकती है।
क्षमता रखते हैं और बोलते भी रहते हैं,
पर सवाल यह है कि भविष्य में ये संभावना है कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल से आप फर्स्ट स्ट्राइक करके उनकी जो रिटर्न स्ट्राइक होगा उसको रोक लें। अगर ये संभावना होता है कि इक्का दुक्का निकल भी जाए, तब ये पॉसिबिलिटी बनता है कि अब न्यूक्लियर विनेबल nuclear war जो बात है कि हम nuclear war भी जीत सकते हैं, ये ख्वाहिश गई नहीं है, साफ है, नहीं तो इस तरह से पहलकदमी अमेरिका फिर नहीं कहता।
इतना पैसा ना लगाते।
और दूसरी बात है, उनकी अगर न्यूक्लियर पॉस्चर रिव्यू देखें, 2003 में उनकी घोषणा है कि हम प्रिवेंटिव न्यू वॉर भी कर सकते हैं, और हम ये नहीं सिर्फ यही नहीं करेंगे कि फर्स्ट स्ट्राइक नहीं करेंगे। बहुत मुल्कों ने ये कहा है कि हमारे पास ना न्यूक्लियर वेपन्स है पर हम फर्स्ट स्ट्राइक नहीं करेंगे, पहला हम नहीं इस्तेमाल करेंगे इसको, चाहे ये एक कह सकते हैं औपचारिकता है, क्योंकि क्या करेगा कौन भविष्य में इसको मालूम नहीं है, पर कम से कम इसका पॉलिसी में नहीं है। अमेरिका का ये भी कहना कि प्रिवेंटिव तौर पे हम न्यूक्लियर अस्त्र भी, कोई भी अस्त्र प्रयोग कर सकते हैं। इसीलिए जब ये कहते हैं कि रूस ने कहा है हमारा अस्तित्व अगर खतरे में होगा तो हम न्यूक्लियर वेपन्स यूज़ कर सकते हैं, उनको ये एक मैं कहूँ कि पूरा हिपोक्रेसी है, क्योंकि यही उनका 2003 की न्यूक्लियर पॉस्चर रिव्यू में भी है और सिर्फ अस्तित्व को नहीं, उनके कहा कि कोई भी हमारे खिलाफ weapons of mass destruction use करने की अगर क्षमता रखता है तो उसकी हम प्रिवेंटिव वॉर के तौर पे, जैसे इराक में उन्होंने किया था, हम कोई भी कदम उठा सकते हैं, कोई भी कदम मतलब कि हम न्यूक्लियर वेपन्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
तो ये आज के तारीख पे एक बहुत बड़ा खतरा दुनिया के सामने है।
जी।
आपने कहा कि नौ देशों के पास नाभिकीय अस्त्र है, तो कोई भी वक्त, किसी भी वक्त ये फिर एक खतरा बना है कि hiroshima नागासाकी हमारे ऊपर वापस आ
जी जी। तो और सबसे बड़ा अफसोस प्रबीर ये भी लग रहा है कि जब नागासाकी डे है, hiroshima दिन का दिन निकला है, जिसमें लाखों की तादाद में लोग मारे गए थे और पीढ़ियां बर्बाद हुई थी, झुलसी हुई थी, जो तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, उससे दुनिया ने सबक सीखने के बजाय जो न्यूक्लियर लड़ाई है, आर्म्स की जो रेस है, उसको तेज किया है। तो शायद आज का दिन कम से कम यह याद करना ज़रूरी है कि जो लाखों लोग मारे गए थे और वहाँ से जो शांति की प्रक्रिया शुरू हुई थी, वह किसी भी तरह से जो आपने कहा कि वह प्रक्रिया तेज़ हो, पीपल्स मूवमेंट की वजह से जिन संधियों पे बात हुई थी, शायद आज की तारीख में उन संधियों के बारे में भी बात होना बहुत ज़रूरी है।
भाषा सबसे अहम सवाल इसमें यह है कि पिछले बार पीस मूवमेंट को जोर मिला था hiroshima नागासाकी की इन तस्वीरों के से किसे जो हम हमारे सामने है, क्या हमें उसको दोहराना पड़ेगा इस फिर पीस मूवमेंट के ज़िंदा करने के लिए? और दोहराने के बाद क्या दुनिया रहेगी? ये हमारे सामने सवाल है। और हमारे दुनिया की जो लीडरशिप है उनके सामने सवाल है कि नैरो नेशनल सिर्फ चीज़ ना देखे पर भविष्य, ह्यूमन रेस की भविष्य को देखे।
जी।
ये सवाल सिर्फ नहीं, ये हमारे ऊपर हमारा फ़र्ज़ बनता उनको बताना और उसके ऊपर एक मूवमेंट कैसे किया जाए, कैसे मूवमेंट को पुनर्जीवित किया जाए, ये सबसे बड़ा चैलेंज।
जी, यहाँ मैं अपने दर्शकों के साथ यह बहुत इंपॉर्टेंट जो बुकलेट है ये शेयर करना चाह रही हूँ। इसको आज की तारीख में और आने वाले दिनों में याद करना ज़रूरी है। इसका जो शीर्षक है darkness of the thousand suns. यह जो एटम बम जब बना था तब बताया गया था कि थाउजेंड सन की रोशनी होगी। hiroshima और नागासाकी को याद करते हुए यह जो बुकलेट निकली 1987 में, इसने बताया कि जो विभीषिका है वह पीढ़ियों को ही नहीं पूरी मानवता को ध्वस्त करने के लिए कितनी, कितना बर्बर रूप अख्तियार करती है। तो ये मुझे लगता है कि बहुत अहम चीज़ है कि हम लोगों को, दर्शकों को, श्रोताओं को बताएं कि ये जो खतरा है, दुनिया के खात्मे का खतरा, वह सच्चा है, वह कोई गल्प या मिथ नहीं है।
पीपल साइंस मूवमेंट की 87 में जनविज्ञान जत्था निकली थी, तो उसके दौरान हमने इसके बुकलेट को निकाला था। <clears throat> एन डी जयप्रकाश इस पे बहुत सारे तस्वीरों उन्हीं की ली हुई, कलेक्ट की हुई थी, संग्रह की गई थी, वही उसके होता थे।
जी। जी आ, इसी के साथ प्रबीर, जब हम युद्ध की बात कर रहे हैं, हमें तस्वीरें दिखाई दे रही हैं फिलिस्तीन से, गाजा स्ट्रिप से दिखाई दे रही हैं, जहां Israel तीन दिन में जिस तरह से उसने हमला किया, बड़े पैमाने पर बच्चे मारे गए, चवालीस के करीब नागरिक मारे गए। ये जो हिंसा है, हम जितनी हिंसा को रोकने की बात करते हैं, हमें दिखाई देता है कि कुछ इलाके कम से कम लगातार खून से सने हुए दिखाई देते हैं। ये जो हिंसा अभी हुई है, इसकी क्या आपको लगता है कि जो वजह क्या है और रुकने का क्या हिसाब हो सकता है?
देखिए, Israel का अंदरूनी राजनीति जब भी अनस्टेबल होता है, संकट में होता है, तब गाजा पे बमबारी करने के लिए वो उतारू होते हैं।
संकट में होती है,
क्यों? उससे जो है लोगों का दृष्टि अपने जो क्राइसिस है उस पर न जाके वो Israel, Palestine, इन सब चीज़ों पे उलझ जाते हैं। और अब जानते ही जंग का माहौल एक बार छेड़ जाता है तो अंदरूनी जो आ, क्या कहते हैं दरारें हैं वो थोड़ा सा भर जाते हैं। ये तो जो राष्ट्र उस वक्त राष्ट्र में सत्ता में रहते हैं उनके लिए एक अच्छी बात होती है कि एक फिर युद्ध उन्माद जनता में पैदा की जाए। तो ये लगातार होता है कि गाजा में वो कहते भी है कि कुछ दिन बाद है कि घास काटने की ज़रूरत है, इसका मतलब बमबारी करके कुछ लोगों को मारने की ज़रूरत है। दैट इज़ देयर लैंग्वेज, घास काटने की ज़रूरत है, लोगों को मारना, ग्रेस द लॉन्स, लॉन्स को थोड़ा, घास को थोड़ा
लोगों को मारना, बराबर करना है,
बराबर करना। तो ये तो उनकी भाषा है, अमानवीय भाषा है, पर उसी दृष्टिकोण से वो गाजा का जनता, फिलिस्तीन की जनता को देखते हैं। तो यहाँ पर इस्लामिक जिहाद के ऊपर अटैक था और अब जानते हैं गाजा पे हमास सबसे बड़ा शक्ति है, उन पर अटैक नहीं किया था क्योंकि जब हमास के साथ वो भिड़ते हैं तब उनकी भी काफ़ी नुकसान होती है। हमास के पास ज़्यादा हथियार है, ज़्यादा वो इस इस काबिल काबिलियत रखते हैं और गाजा के ऊपर उनका पॉलिटिकल कंट्रोल भी ज़्यादा है।
ताकतवर हैं।
इस्लामिक जिहाद के ऊपर इसीलिए अटैक किया कि उनको लगा कि उस तरह से शायद अटैक नहीं, प्रतिक्रिया नहीं होगी, और कुछ हद तक सही भी था। वो हमास के ऊपर अटैक करते तो प्रतिक्रिया ज़्यादा होता। ये देखिए, ये तो इनडिस्क्रिमिनेट वॉर है।
चौदह बच्चे भी मारे गए।
जब आप मिसाइल्स फेंकते हैं एक बिल्डिंग पे या इतने बिल्डिंग्स पे, तो कौन मर, आपका कोई टारगेट तो होता होता नहीं है। कहते हैं अब टारगेट है वहाँ पर, वहाँ पर पांच हमारा शिकार था, उनकी भाषा पर। मारते जब है तो बड़े पैमाने मरते हैं क्योंकि बहुत सारे और लोग भी इसमें बाकायदा मारे जाते हैं। तो ये तो इनका कहने की बात है, पर सवाल ये है कि गाजा पे उनका पहले काफ़ी चलती थी, मतलब वो कुछ भी करके उस उस पर उनकी कोई खास प्रतिक्रिया नहीं होती। अब धीरे धीरे ये हो रहा है कि ये भी उनके लिए मुश्किल पड़ रहा है। नहीं तो आपको याद होगा गाज, गाजा के अंदर घुस के वो मारते थे।
जी जी।
इस बार पिछले बार जब घुसे थे पिछले बार जब घुसे थे उनकी काफ़ी नुकसान हुई थी, उनको लग गया था गाजा में दोबारा हम अंदर नहीं जा पाएंगे, तो इसीलिए अब सिर्फ एयर स्ट्राइक कर सकते हैं।
एयर स्ट्राइक कर रहे हैं। हम्म।
पर इसको न सोचे कि ये गाजा की क्राइसिस है, ये तो Israel की अंदरूनी क्राइसिस है कि वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा। और आप जानते हैं कि जो उसकी अस्थिरता है वहाँ पर इस बात को लेके कि किसी को बहुमत नहीं मिल रहा है, तो इसीलिए उनका प्राइम मिनिस्टर बदला है।
जी।
अभी लपीर उसका प्राइम मिनिस्टर है, तो नेतन्याहू उसमें से हटना पड़ा उसको।
जी। हट हटना पड़ा उनको।
पर कौन कब आएगा इसकी लड़ाई Israel में चलता है और उसका प्रतिक्रिया गाजा पर दिखाई जाती है कि ये लगातार गाजा की बदकिस्मती है। और जो लार्जर इशू है कि Israel और पैलेस्टीनी जनता के बीच में क्या सेटलमेंट हो, लगता है कि दुनिया ख़ास तौर से अमेरिका, यूरोप इसको स्वीकार कर चुका है कि Palestine की जनता को Israel के हाथ पे हमने थोप दिया, जो वो करना चाहता करे, हम उसको और कुछ नहीं कर सकते और ना कुछ कह भी सकते हैं, क्योंकि हमारी पुरानी पाप है कि हमने इतना यहूदियों को हत्या किया था यूरोप में और भी जगहों पे, तो इसीलिए हम पाप का बोझ जो है उसको सिर्फ फिलिस्तीन की जनता पर थोप देते हैं कि वो उसको चुकाए और हम कुछ बोले ना। तो ये जो इनकी एक रणनीति है कह सकते हैं, वो अभी भी चल रहा है। यूरोप चुप, अमेरिका Israel के साथ, ये लगातार देख रहे हैं,
साथ खड़ा हुआ है और संयुक्त राष्ट्र को सुनने वाला कोई है नहीं, वो बोलते भी बहुत कम है।
क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल के पास पावर है, वहाँ तो कुछ हो नहीं सकता। और उनका ह्यूमन राइट्स कमीशन वगैरह जो बहुत बार कह चुका है कि गाजा में जेनोसाइड हो रहा है, Palestine एक अमानवीय स्थिति में है, और Israel पहले यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस भी थे सिक्योरिटी काउंसिल के, Israel ने कहा है हम इसको मानते नहीं है, यूनाइटेड नेशंस को हम मानते नहीं है, आप कुछ भी कर लीजिए, हम तो जो करेंगे वही करेंगे।
जी, तो ऐसा लगता है कि एक नया नॉर्मल है जिसको सब लोग, ये लोग एक्सेप्ट कर चुके हैं कि फिलिस्तीन की जनता को ऐसे ही मरना होगा और युद्ध जो है इसी तरह से डायरेक्ट इनडायरेक्ट चलता रहेगा।
पर सवाल यह है कि उसमें जो उनकी आ, क्या कह सकते हैं, उनका पलड़ा जितना भारी था वो आज इतना भारी नहीं है। आप देख सकते हैं कि अब लेबानॉन में घुस नहीं पा रहे, कि वहाँ पर हिजबुल्लाह के साथ लड़ाई में पिछले बार उनको पीछे हटना पड़ा। अब देख सकते हैं कि अब West Bank में भी उन पर कब्जा है, पर क्योंकि Palestine लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक एक हिसाब से उनके साथ दे रहा है Palestine एडमिनिस्ट्रेशन गाजा के अंदर वो नहीं आ पा रहे हैं।
जी।
और धीरे धीरे वेस्ट एशिया में भी उनका जो जितना चलता था अमेरिका का, उनका नहीं, अमेरिका का जितना चलता बोलबाला था, वो कमज़ोर हो रहा है।
बोलबाला जो था पूरा, हम्म,
तो मुझे लगता है कि वेस्ट एशिया की रीअलाइनमेंट जो है उससे Israel को भी एक एक वक्त पे जाके सामना करना पड़ेगा और वो तभी हल होगा जब अमेरिका की ताकत वेस्ट एशिया में इतना नहीं होगा और वहाँ पर अंदरूनी ताकत वेस्ट एशिया की जो है उनके बीच में बातचीत करके ये Israel Palestine इशू भी तब शायद हल हो सकता है। बाहरी दुनिया का इस वक्त इस, उस, उस, वो ताकत नहीं है कि वहाँ वहाँ कंट्रोल कर सके।
कि उसे कंट्रोल कर सके। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि जो युद्ध चाहते हैं, जो युद्ध चाहने वाले देश हैं, वह युद्ध पर उतारू हैं। लेकिन इसी के साथ साथ hiroshima हो या Nagasaki, वहां पर लाखों की जो जान गई, पीढ़ियां जो बर्बाद हुई, वह खतरा आज की तारीख में पूरी दुनिया पे सबसे अधिक तारी है। वह खौफ कि दुनिया खत्म हो जाएगी एक मिसकैलकुलेशन से, एक बटन दबाने से, और शायद इस बारे में हमें और आपको सोचना और बोलना बेहद ज़रूरी है। शुक्रिया।